एक सवाल है, जिसका जवाब मैं खोजी नहीं पा रही हूँ मैं, मैं कौन हूँ? हाँ, मैं एक लड़की हूँ पर, क्या मैं वो मा नहीं, जो अपने बच्चे के सारे दुख उठा लेती है या वो बेटी, जो अपने घरवालों का नाम रौशन करना चाहती है या वो बेहन, वो लव्स हास सिप्लिंग्स क्या मैं वो बीवी नहीं, जो अपने हस्बन की ढाल बनके हमेशा उसका साथ देती है या वो गर्लफ्रिंड, वो लावसा बॉइफ्रिंड या फिर वो दोस्ट, जिस पे आप हमेशा भरोसा कर सकें या फिर मैं सिर्फ एक, सिर्फ एक लड़की हूँ, जिसका अपने शरीर से जादा कोई वजूद नहीं शीज जस्ट अ सेक्स मशीन कौन हूँ मैं? क्यों मैं ही वो हूँ, जो एक बच्चे को अपनी कोक में नौ महीने तक रख सकती है क्यों मेरी छादी से ही दूद निकलता है? क्यों सारा दर्ट मुझे ही बरदाश्ट करना पड़ता है? क्यों? क्यों कुदरत ने मुझे इतना दर्ट सेने की शक्ती दी है? क्यों कुदरत ने मुझे इतनी शक्ती दी है कि मैं एक नए जीवन को जन दे सकूँ? और क्यूं मेरी इस शक्ति को मेरी कमजोरी बना दी? क्यों मेरी मर्जी की कोई वैल्यू ही नहीं है? Why does my freedom has to come with a cost? क्यूं मेरी नाखों हां समझा जाता है? क्यों मुझे उसकी मर्जी का गुलाम बन के रहना पड़ता है? क्यों मुझे उसके नीचे दब के रहना पड़ता है? Why can't my no ever be respected? क्यों मुझे उसकी हवस का शिकार बनना पड़ता है? वो क्यूं जब चाहे मेरा इस्तमाल कर सकता है? मुझे हमेशा उससे क्यों खुश करना पड़ता है? Why do I have to satisfy his physical needs? Why does my happiness never matter? कोई मुझे कभी ये क्यों नहीं पूछता कि मुझे कैसा लगता है? क्यों मुझे अपनी अच्छाइच साबित करने के लिए शादी करनी पड़ती है? बच्चे पैदा करने पड़ते हैं, घर बसाना पड़ता है? Why? Why do I have to be molested, frayed, abused, evdaced, stared at? Why? सिर्फ इसलिए कि मैंने अपनी अजादी चुनी? या फिर इसलिए कि मैं एक और थूँ? मुझे तो लगा था कि मैं एक बीवी हूँ, किसी की बेटी हूँ, किसी की बेहन हूँ, मैं जिन्दगी हूँ, मैं खुशी हूँ, मैं रॉष्णी हूँ, मुझे तो लगा था कि मैं आपकी इज़त हूँ, I thought I was your pride. लेकिन मैं आज आप सब से पूछना चाहती हूँ, कि मैं हूँ कौन? क्या मैं एक इंसान भी नहीं, जिसे ये जिन्दगी अपनी मर्जी से जीने का हक है? जिसे ये जिसे नहीं, जिसे जिसे ये जिसे जिसे जीने का है. in their lifetime. 3.5 billion women on our planet and 1.25 billion will experience sexual abuse or sexual assault. Shocking and sad isn't it that one half of us is hurt by the other.